जिसे हम एस्ट्रल यात्रा कह रहे हैं, वो बस अपने इथरी शरीर को यहाँ वहाँ घूमने देना है. ऐसा करने के लिए बहुत साधना जरूरी है. प्रांट शरीर बाहर निकाल कर वापस डालना आसान है. इथरी शरीर के लिए बहुत साधना चाहिए. इस्ट्रल यात्रा क्या होती है? कहते हैं कि बस आप लेट सकते हैं, यानि सभी नहीं, पर जिन्हें इसका अनुभव होता है, वे शरीर से बाहर निकल कर कुछ समय बाहर रहते हैं और फिर अंदर आ जाते हैं. देखे, ज्यादतर लोग, मैं जानता हूँ कि यहां कई चीज़ें हो रही हैं. अमेरिका में सभी एस्ट्रल यात्राएं कर रहे हैं. यह सिर्फ भ्रम हैं. लोग लेट कर कलपना करते हैं कि वो यहां-वहां उड़ रहे हैं. ऐसा नहीं होता. दुर्भागे से, जब हर तरह के लोग, ऐसी चीज़ें करने लगते हैं, तब यह मजाग बन जाता है. एस्ट्रल इसे कहते हैं. देखे, पांच प्रकार के शरीर हैं. भौतिक शरीर, मानसिक शरीर, उर्जा शरीर, इथरी शरीर और आनन्द शरीर. यह शरीर के पांच आयाम हैं. हम योग में हर चीज़ को शरीर कहते हैं, ताकि आप इसे एक भौतिक इकाई के रूप में समझ सकें. हाला कि आखरी दो भौतिक नहीं हैं, फिर भी हम उन्हें शरीर कहते हैं. क्योंकि योग एक तरीका है, नकि फिलोसफी. योग फिलोसफी नहीं है, यह एक तरीका है, यानि कुछ चीज़ों का उप्योग करने के लिए हमें एक तरीके का इस्तिमाल करना है. एस्तिरल शरीर बाहर आने का मतलब है, भौतिक शरीर, मानसिक शरीर, उर्जा शरीर और आनंद शरीर को यहीं रख कर, सिर्फ एथरी शरीर को चारों तरफ घूमने देना. यानि आप यहां अपने काम कर सकते हैं क्योंकि आपका भौतिक शरीर, मांसिक शरीर और उर्जा शरीर बरकरार है बस इतरी शरीर कहीं और है ये एक तरह की महारत है ये मांसिक स्तरपर नहीं हो सकता ऐसा करने के लिए जबरदस साधना करनी जरूरी है इथरी शरीर की तुलना में प्रानिक शरीर भौतिक है इसकी उपस्थिती ज्यादा भौतिक है ये उर्जा है पर एक भौतिक उर्जा है इथरी शरीर में बीच की उर्जा होती है ना तो भौतिक ना उससे परे बलकि बीच की स्थिती आनंत में शरीर भौतिक से बिलकुल परे है तो प्रांट शरीर बाहर निकाल कर वापस डालना आसान है और वो ज्यादा बड़ा अनुभव होता है क्योंकि आपका एक भौतिक हिस्सा बाहर जाकर वापस आता है इथरी शरीर के लिए ज्यादा साधना जरूरी है क्योंकि वो आपके अनुभव में भी नहीं है उसे आप तभी छू सकते हैं जब आप अपने अंदर साधना और तीवरिता के एक स्थर पर हो पर हर गली नुकड़ पर आज कल एस्टरल यात्रा हो रही है वो सिर्ध्रम है झाल